और चटोरों की गैंग कैसे हैं आप सभी बताइए भाई, हैं? तो देखिए आज हम लोग दो टाइप के lachha paratha बनाएंगे। एक बनाएंगे प्याज वाले लच्छे मसाला, मतलब प्याज के मसाला लच्छा पराठे, ठीक है। और दूसरा जो lachha paratha होगा वो सिर्फ masala lachha paratha होगा। गजब की रेसिपी है। अगर इसके साथ सिर्फ आपको एक प्याली चाय मिल जाए ना तो आपका दिन बन जाएगा। ऐसे ये लच्छे पराठे बनेंगे। और पूरी जो इसके लच्छे हैं उधेड़ के रख दिए मैंने, आपके सामने है, वीडियो में बने रहिएगा। दो टाइप के हैं लच्छे पराठे, ठीक है। तो उसके लिए हम ले लेंगे लगभग 200 ग्राम के जितना मैदा, और इसमें हम डाल देंगे दो चुटकी नमक। नमक थोड़ा ही डालना है और उसके बाद आपको पानी डालना है। अब मैं बोलूँगा थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है, आटा गूंदना है। मेरे ख्याल से आटा गूंदना आप सबको आता ही होगा, तो मैं बस सीधा यही बोलूँगा कि एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लीजिएगा आप, ठीक है। और ऑयल वगैरह पहले मत डालिएगा आटे में, ठीक है। ये डो तैयार हो गया। इसके टकले के ऊपर थोड़ा ऑयल रगड़ देना है आपको ताकि ये रूखा ना हो जाए। रूखा सूखा रोटी तेरे हाथों से खा के आए, तो ये मज़ा नहीं आएगा, वो सिर्फ गाने में अच्छा लगता है। दस मिनट छोड़ देना है और दस मिनट के बाद आपको इसके इक्वली दो पीसेस कर लेने हैं, क्योंकि हमें दो ही पराठे बनाने हैं। हम मेरे घर में दो ही लोग हैं, हैं हम दो ही बनाएंगे। क्या करेंगे आप बताइए, हम दो ही बनाएंगे। तो दो पराठे बनाएंगे। तो पहला paratha आ, के लिए हम लोई ले चुके हैं और इसे हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे इसके टकले के ऊपर और फिर हम इसे बेल लेंगे। अब बेलना कैसे है, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा भी अगर हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई हमें पद्म भूषण या पद्मश्री या मिस इंडिया, नहीं मिस इंडिया का क्यों मिलेगा, उसका तो इससे कोई लेना देना नहीं। अब पद्म भूषण ये सब ठीक है, नहीं मिलने वाला है, ठीक है। एक बेल लेना है आपको, ठीक है। इसके ऊपर ऑयल लगा दीजिएगा अच्छी तरह से। अच्छी तरह आपको ऑयल लगाने के बाद इसके ऊपर अब हमें मसालेदार बनाना है ना, तो देखिए अब इसके ऊपर चॉप किया हुआ गार्लिक मतलब लहसुन डालेंगे एक चम्मच, या आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम, लेकिन चॉप होना चाहिए, बारीक बारीक चॉप किया हुआ। इसके ऊपर छिड़क देना है आपको लाल मिर्च। आप अगर ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा छिड़क दीजिएगा, लेकिन क्या होता है किसी किसी को सुबह में बहुत तकलीफ होती है और उसको तो तकलीफ होती है, साथ में पड़ोसियों को भी तकलीफ होती है, ठीक है। ब्लैक सॉल्ट और चाट मसाला भी डाल देना है। थोड़ा इसके ऊपर कसूरी मेथी, चौथाई चम्मच के जितना आपको कसूरी मेथी रगड़ के डाल देना है। चॉप किया हुआ हरा धनिया, ये सब मतलब कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे थोड़ा थपथपा देंगे ताकि ये चिपक जाए। अब ये देखिए उठाना है और एक के ऊपर ऐसे उठाना है, फिर इसके ऊपर रख देना, फिर ऐसे उठाना है इसके ऊपर। ये जो है ना, ये इसको अच्छे से करना है आपको, टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना, तभी लच्छे अच्छी तरह से आएंगे। इसे खड़ा कर दीजिए, खड़ा हो जा, हिलना नहीं, बिल्कुल नहीं हिलना। हम्म? फिर इसके ऊपर भी आपको ऑयल ब्रश कर लेना है अच्छी तरह, मतलब अंत तक। और फिर कुछ नहीं, इसे हम ऐसे देखिए, ऐसे ऐसे गोल गोल, ये देखिए ऐसे ऐसे गोल गोल घुमाते हुए जाएंगे और मतलब इसका एक मतलब लपेट लेना है भाई, समझ जाइए, इसके पिछवाड़े में घुसेड़ देना है, ये देखिए ऐसे, ताकि ये उधड़े ना, मतलब निकले ना। अब ये हमारा जो masala lachha paratha है वो बन के तैयार है। अब दूसरा भी हम लोई तैयार कर लेते हैं तब तक।
हाथ गंदे थोड़ा लाल लाल हो जाएगा, चिंता मत कीजिएगा। इसे भी आपको बेल लेना है। मैंने जैसा कि बोला कि पद्म भूषण अवार्ड नहीं मिलेगा अगर गोल होगा तो, ठीक है। इसके ऊपर भी ऑयल, गार्लिक, मतलब ये सब सेम है, गार्लिक ऑयल, और ये, ये इसमें थोड़ा अलग है। प्याज के लच्छे, बारीक लच्छे कट लेने हैं, छोटे साइज का प्याज था, लच्छे में डाल दिया है मैंने कट करके। इसके ऊपर भी लाल मिर्च जाएगी, थोड़ा चाट मसाला और थोड़ा सा आ, इसके ऊपर ब्लैक सॉल्ट। बाकी सारी सामग्रियां आपको इसमें भी डालनी है। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, इसमें सिर्फ कसूरी मेथी नहीं डालना, हरा धनिया डालना है। हाँ, इसे अच्छी तरह थपथपा के, और इसे आपको एक के ऊपर एक चढ़ा के नहीं बनाना है, इसे पूरी आपको मतलब पूरा रोल कर लेना है, जैसे रोल बनाते हैं ना वैसा। और इसके ऊपर भी हमें ऑयल लगाना है और इसे भी हमें थोड़ा सा ऐसे हाथों की मदद से ऐसे, ये देखिए ऐसे गोल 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 गोल, ये देखिए आय हाय, ऐसे ऐसे गोल गोल कर लेना है। और इसे भी जो है इसके पिछवाड़े में ऐसे ऐसे डाल देना है। वाह जी वाह। अब ये जो प्याज वाला lachha paratha है, इसे आपको हाथों से फैलाना है, ये आराम से फैल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हाथों से, हाथों की मदद से फैला लीजिएगा। अगर ये टूटता भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि लच्छा है तो लच्छा लच्छा ही लगा हुआ रहेगा, मतलब पकड़ा हुआ रहेगा, ठीक है। अब सीधे तवे पे आएंगे, तवे पे हम ये paratha डाल देंगे। हाथों की मदद से फिर से आपको गोल आकार देने का कोशिश करना है। लगभग 20 से 30 सेकंड पकाया, मैंने फिर से इसे फ्लिप कर दिया है। इसके ऊपर हम ऑयल लगाएंगे, हो सके तो आप ऑयल ही लगाइएगा, अगर घी खाने के शौकीन हैं तो घी लगा लीजिएगा, बटर अभी मत लगाइएगा, ठीक है। फिर से फ्लिप कर देंगे, फिर से हम इसके ऊपर ऑयल ब्रश करेंगे और अच्छी तरह दबा दबा के और पलट पलट के आपको सेकना है जब तक कि अच्छा सा कलर ना आ जाए। देखिए हो चुका है। अब आते हैं masala lachha paratha की तरफ। तो इसे आपको आप बेल सकते हैं, आपके पास बेलन है तो इजीली आप इसे बेल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अच्छी तरह आप इसे गोल लीजिएगा। अब देखिए lachha paratha ना थोड़ा मोटा ही रहता है, तो आप चाहेंगे कि एकदम पतला सा एकदम रुमाली रोटी हो जाए तो ऐसा नहीं होने वाला, मोटा ही रहेगा। हम्म? ये मैंने बेल दिया है, इसे भी आपको थपाक से तवे पे डाल देना है और इसे भी आपको अलट पलट के सेकना है पहले 20 से 30 सेकंड तक, और फिर उसके बाद इस पे भी हम ऑयल अप्लाई करेंगे। अच्छी तरह चारों तरफ आपको ऑयल लगाना है और इसे भी जैसा कि मैंने बोला अलट पलट के पकाइएगा। इसके ऊपर अच्छा सा गोल्डन धब्बे आ जाने चाहिए ताकि देखने में अच्छा लगे, ठीक है। बहुत लोग क्या करते हैं ना, आटा गूंथते समय ना उसमें ऑयल डाल देते हैं, वो मत डालिएगा वरना ये क्रिस्प नहीं होगी। मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ में देखा है, तो ऑयल आटा गूंदते समय नहीं डालना है। जैसे हमने बाद में आ, आ, आटा गूंदने के बाद ऑयल ऑयल उसके टकले पर रगड़ा था ना, वैसे रगड़ सकते हैं। तो अच्छी तरह हमने इसे सेक लिया है, इसके ऊपर अच्छे खासे धब्बे भी आ चुके हैं, हो चुका है ये। तो हमारे दोनों पराठे जो बनके तैयार हो चुके हैं। अब आपको इसके ऊपर अमूल बटर देश का बटर ये लगाना है, अच्छी तरह घिस घिस के लगाइएगा, मज़ा आ जाए। वाह, हम्म, मेरे मुंह में पानी आ रहा है, सच बताऊं मैं, ठीक है। वाह जी वाह। अब इसे क्रश कर देना है, मतलब मसल देना है, कुचल देना है, मतलब फाड़ देना है, चीर देना है, ठीक है, ऐसे। और इसे भी बगल वाले को, बगल वाली जान मारे ली, इसे भी आपको ऐसे देखिए पीट देना है। और ये देखिए बेहतरीन लच्छे खुल रहे हैं, देखिए है उधेड़ दो मेरे दोस्त। तो हमारे पराठे बनके तैयार हैं। आप इसे चटनी के साथ, शाही पनीर, आ, क्या बोलते हैं, पनीर टिक्का या नॉन वेज के साथ जैसे बटर चिकन हुआ, आप इंजॉय कर सकते हैं। सिंपल चाय के साथ भी खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगेगी। उम्मीद करता हूँ रेसिपी आप लोगों को बहुत ही झकास, पलंग तोड़ लगे, नहीं नहीं अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिले नेक्स्ट डे बारह बज के बीस मिनट पे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन। जल्दी से बेल आइकन प्रेस कर दीजिए भाई।